नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है यश्यस्वी वर्मा और स्वागत है आपका ODTag Guide चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको एक अपडेट देना चाहूंगा कि जिन स्टुडेंट्स ने डिपलोमा इन ऑपरिशन थेटर टेकनोलोजी का कोर्स किया वा है और यदि उनके पास experience भी नहीं है तब भी उन सभी candidates के लिए PGI के द्वारा कुछ vacancy निकाली गई है उस vacancy की advertisement को download करने का process जान लेते हैं आप PGI की official website open कर लीजे simply google करके फिर आपके यहाँ पर recruitment tab में जाना है और यहाँ पर आप देखेंगे 17 नंबर के रहा हूं यह group ABC वाली जो advertisement है 206 पोस्ट वाली इस पर कर देना है click और यहाँ पर जो आप देख रहे है file 1 click here for guidelines इस पर जब हम click करेंगे हमारी जो advertisement है वो download start हो जाएगी मैं दोस्तों आपको बता देना चाहता हूं कि इस इस पोस्ट को apply करने की last date है 13 जुलाई और यह जो आप नीचे link देख रहे हैं अभी PGI की website में portal open हो चुका है आप यदि इंट्रेस्टेंड है इस पोस्ट के लिए तो तुरंत ही apply कर दीजे तो यह आप देख सकते हैं यह advertisement है last date है form को बढ़ने की 13 जुलाई 2023 fees कितनी है application fees है 1500 rupees for general OBC and EWS के candidates के लिए SCST के लिए 800 रुपे है और person with benchmark disability exempted है payment आपको UPI के माध्यम से avoid करनी है हो सके तो debit card और credit card से करिएगा अब यदि हम 23 नंबर पर देखें तो यहां पर एक post आती है CSR assistant grade 2 करके level 2 की यह post है लेकिन दोस्तों यह central government job भी है 18 से 30 year इसकी age limit है और educational qualification में metric with science and certificate course of operation theatre assistant of one year duration from this institute या तो आपने एक साल का certificate course कर रखा है operation theatre assistant का और आप की metric science से होई है तब आप apply कर सकते हैं या फिर desirable education qualification जिन candidates के पास operation theatre techniques का diploma होगा उनको preference दी जाएगी experience के बारे में कुछ भी mention नहीं है it means आपको experience की जुरुत नहीं है यदि आपके पास diplomine operation theatre technology है प्लस आपने metric science से की है टोटल पोस्ट की बात करें तो टोटल छह पोस्ट है यू आर के लिए है दो पोस्ट SC के लिए है एक ST के लिए है एक OBC के लिए एक और EWS के लिए है एक यदि आप scheme of examination देखे तो 100 questions आएंगे 100 minute का paper होगा negative marking भी है 0.25 marks deduct हो जाएंगे अगर आपने गलतांसर दिया examination centers की यदि बात करें तो अंबाला भटिंडा बंगलूरू चंडिगर धैरादून दिल्ली गुहाटी एदराबाद इंडोर जैपूर कोलकता लखनो नागपूर पटना पूने रांची यह सब ही exam centers है syllabus आपका वो ही रहने वादा है जो कि आपने अपने diploma को करते वे आपने जो पढ़ाई की होगी वो सब ही आपका syllabus रहने वादा है apply करने का process मैंने बता दिया website पे जाके नीचे जो था option उस पे click करना है plus मुझे उमीद है ये वीडियो आप सबी के लिए helpful रहा होगा आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद